हिमाच प्रदेश में कॉंग्रेस पार्टी के प्रतिग्या पतर के बाद भाजपा ने भी अपना संकल्प पतर जारी कर दिया है। भाजपा ने रिवाज बदलने की कवायत के चलते प्रदेश की जनता के साथ कई नए वादे किये हैं। डॉक्टर सिकंदर कुमार की अध्यक रिष्टा में 26 सदस्य की टीम ने इस संकल्प पतर को त्यार किया है। राष्टे अध्यक जेपी नड़ा ने कहा कि भाजपा ने जो कहा वो तो किया ही जो वादे नहीं किये उनको भी पूरा किया। भाजपा ने दो लाख परिवारों को प्रधानमंत्री योजना प्रधा राम सरकार ने पूरा किया। अब राज नहीं रिवास बदलेंगे। एम्स हाइड्रो इंजिनेरिंग, बल्क ट्रग पार्क, मेडिकल डिवाइस पार्क, अटल टरनल हिमाचल को तिये। उन्होंने कहा कि भाजपा सरकार बनने पर युनिफॉर्म सिविल कोड लगाया अगले पांच साल में परधार मंद्री योजना के तहट सभी गाउं को पकी सडकों से जोड़ा जाएगा, जिस पर पांच हजार करोड खर्च होंगे। भाजपा सरकार शक्ति योजना के तहट 12 हजार करोड का निवेश दस वर्षों में करेगी, सभी मंदिरों का विकास के आसपास विकास होगा, से पैकिंग समगरी पर जिस टी के 12 फीस्दी से जादा प्रदेश सरकार वहन करेगी, से बागवानों को लाब मिलेगा, भाजपा सरकार प्रदेश में पांचने मेडिकल कॉलेज भी खोलेगी, वक्त बोड की संपतियों का सर्वे करवाया जाएगा, अवैस संपतियों के लिए नियाएक आयो गठित करेगी, सरकारी करमचारियों की वेतनवी संगतियों को दूर किया जाएगा, इसके अतिरिक्त महिलाओं के लिए भाजपा की सरकार लड़कियों की शादी के लिए मुख्यमंत्री शगुन के तहत 31,000 से 51,000 देगी, छटी से महिलाओं को 25,000 रुपे की राशी माता और नवजात की देखबाल के लिए दी जाएगी, देवी अनपूर्णा योजना के तहत साल में तीन LPG सिलेंडर गरीब महिलाओं को देंगे, गरीब परिवारों की 30 वर्ष से अधिक महिलाओं को अटल पेंशन से जोड़ा जाएगा बारवी कक्षा में शिर्ष में आने वाली छात्रों को 25 सो हर महा देने का वादा भी भाजबने किया है कुणवत्ता चारा खरीद के लिए उचित मुल्य की दुकानों से खरीद की जाएगी, हिमक्यर कार से कवर ना होने वाली महिलाओं को स्तुरी शक्ती कारपरदान किया जाएगा हिमाचल के सभी 12 जीलों में दो-दो गर्ल्स हॉस्टल खोले जाएगे सरकारी नौक्रियों और शैक्षिनिक संस्थानों में महिलाओं को 33 प्रतिशत आरक्षन दिया जाएगा कि जो हमने कहा था वो तो किया ही किया जो नहीं कहा था उसे भी पूरा किया है और उसके साथ साथ विकास के दृष्टी से एक नए आयाम को हम लोगों ने स्थापित किया है जो रुएदे किये थे वो तो पूरे किये ही किये लेकिन बुलंग इरादों के साथ हिमाचल प्रदेश की जनता की सेवा की गई है और इसलिए जब मैं चर्चा करता हूँ जिसके बारे में अभी सिकंदर जी ने भी आपके सामने कहा जो हमने कही थी और बहुत सी बाते ऐसी भी थी जो हमने नहीं कही थी अगर हम इंपावर्मेंट की बात करें तो हमारे ध्यान में आता है कि गरीब कल्यान अन्योजना के तहट हमने कहा नहीं था कि हम लोगों को दो वक्ति मुरोटी की मुनसर करेंगे लेकिन हिनाचर प्रदेश में लगबग 28 लाख लोगों परिवारों को हमने प्रधान मंत्री गरीब कल्यान अन्योजना के साथ जोड़ा अगर हम बात करें स्वच भारत की तो हमारे ध्यान में आता है कि लगबग एक दो लाख परिवारों को हमने स्वच्चता के साथ जोड़ा इज़द घर देने का प्रयास हुआ अगर हम बात करें आवास योजना की तो मैं बार-बार कहता हूँ कर प्रगान मंत्री जी ते भी आकड़े बता करके बताये थे आपके सामने आज हम हजारों की संख्या में प्रगान मंत्री आवास योजना में लोगों को पके घर दे रहे हैं अगर हम स्वभा की योजना की बात करें तो 100% इनेक्टिफिकेशन हो गया और वो है कि यह संकर्पत्र 11 कमिट्मेंट्स के साथ खड़ा है बिस यह हमारी 11 कमिट्मेंट्स हैं डीटेल आपको मिलेगी लेगि हम अब आपके सामने 11 कमिट्मेंट्स आपके सामने जरूर हम चर्चा करना चाहते हैं पहली बात ये 11 commitments society में uniformity लाएगी ये commitments youth और हमारे farmers को empower करेगी ये commitments हमारे horticulture को मजबूती प्लान करेगी ये हमारे commitments हमारे government employees को एक तरीके से नए दिलाएगी और ये हमारे commitments कुल मिला करके एक religious tourism को भी आगे बढ़ाएगी और इसलिए मैं आपके सामने सबसे पहले जो संकल्प पत्र के 11, 11 संकल्प के बिंदू है उनको आपके सामने में रखना चाहता हूँ कि हम भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार यहाँ पर uniform civil code लेके आएगी और इसके लिए एक समिती बनाई जाएगी एक्सपर्ट्स की और उनके रिपोर्ट के आधार पर हिमाचल प्रदेश में uniform civil code लगाया जाएगा हमारी दूसरी commitment है कि भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार मुक्ष मंतरी अंदाता सम्मान निधी के पहत जो प्रहां मंतरी किसान सम्मान निधी में जो राशी मिलती है उसके साथ साथ तीन हजार सालाना तीन हजार रुपे सालाना ये उसमें जोड़ा जाएगा और इसमें लगब नो लाग तिरासी हजार हमारे किसान भाई जुड़ेंगे अगर हम इसको ब्रॉड फिगर्स में कहें तो दस लाग किसान भाई जुड़ेंगे हमारी तीसरी commitment है कि भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार आठ लाख से जादा जॉड ऑपर्चुनिटीज employment की ऑपर्चुनिटीज को हिमाचर प्रदेश में फेज मैनर में बढ़ाएगी इसमें सरकारी जॉड और हमारे जो एकनॉमिक जोन में काम खो रहे हैं उसके साथ मिला करके लगब आठ लाख से जादा जॉड जॉड ऑपर्चुनिटीज प्रोवाइड की जाएंगी हमारी चौती कमिट्मेंट है कि भारतिय जन्ता पार्टी ये सुनिश्वित करेगी कि सभी विनिच सभी गाओं स्टेट के वहाँ पक्के सरकों के साथ जुर जाएंगे प्रण मंत्री ग्रामीन सरकी इन्दा कि वहाँ अगले पाँच सालों में यानि और इसमें लगबग पाँच हजार करोर रुपे से जादा की लागत का खर्च आने वाला है हमारी पाँचवे कमिट्मेंट है कि भारतिय जन्ता पार्टी एक प्रोग्राम लाँच करेगी शक्ती के नाम से जिसमें बारा हजार करोर रुपे दस सालों में खर्च होंगे टू डेवलप विक्सित करने के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर और ट्रांस्पोर्टेशन इसके डेवलप्मेंट करने के लिए religious places, temples इसके इर्द गिर्द और इसके आस पास के वो डेवलप्मेंट करने के लिए बारा हजार करोर रुपे खर्च होंगे शक्ती के नाम से और इनको हिम तीर्द के सरक्ट से जोड़ा जाएगा और well collected बनाया जाएगा इसका भी इसमें प्रियास होगा हमारी च्छटी commitment है कि भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार GST के payment में हमारे किसान भाई जो apple के packaging में material इस्तवाल करते हैं वहां 12% होगी और उससे जो additional GST होगी उस packaging की वहां प्रदेश सरकार उसको वहन करेगी हम जानते हैं कि हमारे चल प्रदेश सेवों के साथ जाना जाता है सेव की साथ उसकी पहचान है और इस विशेग पर चर्चा चल रही थी कि packaging के दृष्टी से GST 12 प्रदेश्ट से उपर नहीं जानी चाहिए तो हमारे चल सरकार ने तैय किया है और लगबग इससे एक लाग सतर अजार फार्मर्स को लाब मिलेगा और पच्चिस क्रोड रुप की लागत इसमें लगेगी ऐसा अरुमान किया गया है हमारी साथवी commitment है कि भारतिय जनता पार्टी के सरकार पाँच नए medical colleges प्रदेश में खोनेंगी हेल्थ के infrastructure के दृष्टी से और primary health को और सुद्रण करने के लिए mobile clinic वैंस जो है हर विधान समा में दुगनी कर दी जाएगी ताकि दूर दराज के ख्षेत्रों में लोगों को स्वास्त के दृष्टी से स्वास्त उसके दौर पहुंचे इसको हम सुनिश्चित करेंगे और regular health check-ups की विवस्ता उसमें की जाएगी उसी तरीके से भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार हमारे नाजवानों के लिए हिल स्टार्ट अप यूज़ना चलाएगी और इसमें एक कॉर्फस फंड of 900 क्लोर रुपीस का खड़ा किया जाएगा to promote start-ups to promote start-ups और हमारे यूज़ाओं को start-up में अपने साथ शामिल करने के लिए 900 क्लोर रुपीस का एक कॉर्पस खड़ा किया जाएगा हमारी नौवी commitment है कि भारतिय जन्ता पार्टी हमारे जो कराशिया amount payment होती है जो हमारे soldier भाई है जो शहीद हुए है और जो dependence है उनके उनके जो उनको हम आर्थिक मदद देते हैं उसमें हम इजाफा करेंगे उसको हम बढ़ाएंगे और उनको हम हुदात्मा सम्मान राशी यूजदा जो है उसको हम उसमें हम बढ़ोत्री करेंगे हमारी दस्वी commitment है कि भारतिय जन्ता पार्टी एक सर्वे करेंगी और वक्फ की जो properties है उसको as per law एक judicial commission के तहर investigate किया जाएगा और illegal usage जो है जो गैर कानूनी तरीके से उसका इसका इस्तमाल हो रहा है उस पर रोक लगेगी ऐसी properties पर इसके लिए भी हम काम करेंगे हमारी ग्यारवी commitment है कि हमारे जो कर्मचारी भाई है उनके जो remuneration में discrepancy है उसको हम government employees की पूरी की पूरी remove कर देंगे यह हमारी ग्यारवी commitment है इस तरीके से हमारे संकल्प पत्र के सभी विश्यों के लिए इस 11 commitments के साथ भारतिय जन्ता पार्टी आगे बढ़ रही है मैं यहाँ आपके सामने इस बात को भी कहना चाहता हूँ कि भारतिय जन्ता पार्टी हिमाद से प्रदेश की शाका ने महिला सशक्तिकरण और महिलाओं के बारे में विशेश रूप से सोचा है और हम यह भी आपको बताना चाहते हैं कि हमारा मानना है कि समाज को अगर आजे बढ़ाना है तो जब तक महिला सशक्तिकरण नहीं होगा तब तक परिवार सशक्तिकरण नहीं होगा जब तक महिला सेशक्तिकरन नहीं होगा तो आने वाली जेनरेशन्स का सेशक्तिकरन नहीं होगा और इसी लिए हम जानते हैं कि प्लाण मंत्री मोदी जी ने महिलाओं के जीवन सर को और इमपावर्मेंट करने के लिए जो योजना लेकर के आए उन योजनाओं से महिलाओं की जिंदगी में मूल बूत परिवर्तन हुआ है और उसी को आगे बढ़ाते हुए जैसे अगर हम आज बहता हैं तो एक समय था कि लगबाग 11 से 12 करोर इज़त घर बनाए गए यानि एक देश की ऐसी भी स्थिती थी कि 12 करोर परिवार बिना इज़त घर के थे तो महिलाओं की डिगने की क्या स्थिती थी आज हम यह कह सकते हैं कि जब महिला सुवा उठती है तो इज़त घर के कारण सबसे पहले उसका सशक्ती करना होता है जब महिला उठती है और किचन में जाती है तो लक्रे के चूले के बजाए वहाँ गैस का सिलिंडर होता है तो उससे उसका सरसक्ती करना होता है जब महिला के बच्चे बच्चिया स्कूल जाती है और लॉड ओर के सिचुएशन को ध्यान में रखते हुए उनको सुरक्षा मिलती है और स्कूल में उनके लिए व्यवस्था होती है बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की युज़ना बनती है तो वहाँ उन के से अगर हम ऑपर्चुन्ती जौब ऑपर्चुन्टीस की बात करें तो आज डिफेंट सेक्टर हो यह स्टार्ट अप इंडिया हो 81% of entrepreneurs are women entrepreneurs इसको भी हमको ध्यान में रखना होगा इसलिए सुगन्य असंप्रिदी योजना हो चाहे प्रधान मंत्री मात्र तो वंदर ना योजना हो यह सारी योजनाएं महिनाओं का सशक्ति करन करती है इसलिए हिमाचल प्रदेश की मैं प्रदेश हिकाई को बधाई भी देता हूँ सादुवाद भी देता हूँ कि इन्होंने कहा कि एक संकल पत्र स्टीकेंस महिलाओं के नाम पर होगा महिलाओं के लिए होगा इसलिए स्त्री शक्ती संकल्ब यह भी इन्हों ने करने का प्रयास किया है और उसको रखने का प्रयास किया है और उसमें भी हमारी 11 कमिटमेंट्स हैं हमारे 11 संकल्ब हैं जिसको हम पूरा करेंगे पहला समकल्प है कि भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार मुक्रमंत्री शगुन योजना के तहट जो हम बीपियल फैमिलीज को उनके विवा के सरे हम 31,000 देते हैं उसको हम एन्हांस करके 51,000 रुपे कर रहे हैं उसी तरीके से भारतिय जन्ता पार्टी यह सुरिश्चित करेगी कि बेटी पढ़ाओ, बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ को ध्यान में रखते हुए हर बेटी के लिए स्कूल जाने के लिए उसे एक बाइसिकल की विवस्था की जाएगी और जो यह 6, 6 क्लास से लेके 12 क्लास तक और जो आगे की स्टेडी परस्यू करेंगी उन बच्चियों के लिए स्कूल जाने की विवस्था की जाएगी और लगबग 8 लाक बेटिया इसमें इसकी सुविदा को उप्योग कर सकेंगी और इसमें 500 क्रोड से अधिक लागत आने वाली है जिसकी विवस्था की जाएगी और उसको बढ़ाया जाएगा अगर मैं बात करो भारतिय जाएगा तो हम ये एक 500 क्रोड का हम एक कॉर्पस फंड हम इस्टैबलिश करेंगे जो महिलाओं को इंटर्प्रिनर्स को सशक्ति करन के लिए उनको इंटरिस्ट फ्री लोंस देगा और इसके लिए एक कॉर्पस 500 क्रोड रुपे का ख़ड़ा किया जाएगा इसमें टोर्टल बेनिफिशिरीज लगबग 6,10,000 होंगे और इसकी भी कॉस्ट लगबग 500 क्रोड आएगी यह है जो हमारे सेल्फ हल्प रुपस है उनकी भी अपर लिमिट को इंक्रीज कर दिया जाएगा और उनका इंटरेस्ट रेट जो है उन लोंस का दो प्रतिशत कम कर दिया जाएगा यह भी हम को धान में रखता हूँ मेलाओं के लिए चौथी कमिटमेंट है कि भारतिय जन्ता पार्टी एक एमांट 25,000 का सहयो वह जो हमारी प्रेगनेंट मदर्स है और उनके प्रॉपर ट्रीटमेंट के लिए विवस्था की जाएगी और इसमें लगफन बेनिफीशेरी जो है वो दो लाग चौरासी हजार होंगे और चार करोड ब्यासी चार पोड लाग बियासी हजार करोड़ रुप believers ब्यासी करोड रुपर इसमें खर्च होंगे मैं यहां आपको एक बात बिटा देना चाहता हूँ कि जो हमारी स्कीम पहले चल रही है हेल्थ मिनिस्ट्री के दोरा जिसमें जब कोई भी महिला कंसीर करती है उस समय से लेकर मंत्री नो तारी को चेक अप से लेकर सभी तरीके के इनोक्यूलेशन के साथ उसकी फ्री इंस्टिटुशनल डिलिवरी और उसके लिए डिलिवरी के लिए उसको ट्रांस्पॉर्टेशन की विवस्था करना डिलिवरी के बार घर छोण tissue कोई कंप्लीकेशन हो तो दोवारा एडमिट करना और फिर ओ कंप्लीकेशन को समाप करके घर चोणा ये तो जुड़ा ही होगा था और इसके साथ प्रती माता को 6,000 रुपे दिये जाते थे महिला सशक्तिकरण में चैराम जी की सरकार अब 25,000 रुपे उनको पहुंचाएगी और इसके तरीके से उसकी मुश्ता चाहिए हमारी पाँचवी की भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार टीन फ्री एलपीजी सिर्ट्रस टू विमन फ्रूब अओड जो हमारी गरीब महलाएं हैं जो की हमारे प्रण मंत्री गरीब करियान अन corazón के कौम्पॉ्णन्ट में आते हैं उनको सालाब टीन फ्री एलपीजी गास सिर्ट्रस दिये जाएंगे हमारी चाहती कमिटमिंट है ये भारतिय जन्ता पार्टी जो प्रोर फैमिलीज है उनको हम अन्रॉल करेंगे और 30 साल की उमर से उपर उन फैमिलीज को हम अन्रॉल करेंगे और उनको हम अड़ Re 有ना के साथ जोड़ेंगे और उसके लिए भी तीन लाख सत्तर हजार लोगों को इसका बेनिफिट मिलेगा और इसमें 89 क्रों रुपीज खर्च होने वाले हैं उसी तरीके से भारतिय जंता पार्टी की सरकार जो पांच हजार महिला विद्यारती जो गौर्मेंट स्कूल से पढ़ेंगे और क्लास में बारवी कक्षा में जो सबसे उपर आएंगे ऐसे विद्यारतियों को भाई हजार रुपे प्रती महिना स्कूलर्शिप दी जाएगी इसकी भी हम विवस्ता करेंगे ग्राजवेशन तक और हमारी आटवी कमिट्मेंट है कि भारतीय जन्ता पार्टी एक सिस्टम सेट अप करेंगी जिसमें हम प्रोक्यूर्मेंट और डिस्मर्स्मेंट और फॉर्डर फॉर्दी वोमिन स्टेट में फेर प्राइस शॉप से हम करेंगे इसको हम लोगों ने यह उत्तरा खंड में इसकी इज़्दा को लाया था उससे हम लोगों ने बहुत सी चीज़े उसमेंसे गुट प्राक्टिस के रुप में सीखी है तो उसको हम आगे बढ़ाएंगे हमारी नौवी कमिट्मेंट है कि हम स्त्री शक्ती कार्ड सभी मेंनाओं को पहुचाएंगे देंगे जो हिम केर में जो एल्मेंट्स मेंनाओं की स्पेस्विक जुड़ हुई एल्मेंट्स उसमें कवर नहीं हुई है उसको cover किया जाएगा इसमें और उसके लिए हम उनको ये पहुंचाने का प्रयास करेंगे हमारी तस्वी कमिश्मेंट है कि हम हर जिले में दो गर्ल्स होस्टल बनाएंगे और जो बेहने जो बैट्चियां higher education परस्यू करना चाहेंगी हम सभी डिस्ट्रिक्स में दो हम गर्ल्स होस्टल बनाएंगे ताकि वो अच्छी तरीके से पढ़ सके और उसमें हम काम कर सके हमारी ग्यारवी कमिट्मेंट है कि भारतिय जन्ता पार्टी के सरकार 33 प्रितिशत की reservation महिलाओं को government jobs में और educational institutions में महिलाओं को देगी मित्रों यह हमारी स्त्री शक्ती की सके प्रतिस अंकल्प है जिसको हम पूरा करने का प्रयास कर रहे हैं मैं यहां एक बात आपको ज़रूर बोलना चाहूंगा और आपको बताना चाहूंगा कि जो कहा था वो किया है जो नहीं कहा था वो भी किया है हमारे इरादे बुलंदे हम प्रदेश को आगे ले जाना चाहते है और यह जितने भी बाते हमने कही है यह सभी एक सरकार चलाने वाली पार्टी जिम्मेदार तरीके से उनके सारे प्रोजन कॉर्स को सोच कर अपनी हिमाचल की जंता के सामने इसको रखने का प्रयास किया है आप अप्रत्रकार बंदों ने इंसानी बातों को सुना है मैं आप सब का धन्यवा देता हूँ कि आपने शांती पून तरीके से